नमस्कार दोस्तों आप सबी का वेलकम एक पर फिर से और दोस्तों आज इस वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग करेंगे चेक करेंगे एम्परें के टुवार्लस बर्ड्स डॉड्स प्ले और दोस्तों इह गेमिंग बर्ड्स है और यह हमने पर्चेस के फिप कार से एक बिग बिलेण सेल में अगर चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो सब्सक्राइब कर दिया करो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस् तो यह gaming birds है and यहाँ पर देखिए आपको ultra low latency मिल जाती है इन birds में gaming में and यहाँ अगर हम देखें तो देखिए 23 hours तक का यहाँ आपको total playtime मिल जाता है इन birds में and यहाँ पर Bluetooth version आपको 5.1 मिल जाता है IPX4 water resistant है यह birds and यहाँ पर आपको high base मिल जाता है and back side अगर हम देखें तो देखिए 1 air की warranty आपको इन birds में मिल जाती है Google Assistant का भी आपको support मिल जाता है इन birds में and यहाँ अगर आप इन्हे 50% volume पर सुनते हो तो आप 8 hours तक इन्हें use कर सकते हो single charge में and यहाँ पर दोस्तों देखी box में pricing दे रखिए 2000 बड़ी दोस्तों हमने flip card से purchase किये थे big billion days में and दोस्तों offer price में हमें मिल के थे सिरफ 700 में तो चले दोस्तों box open कर लेते हैं तो दोस्तों ऐसे कुछ box packaging आपको देखने को मिल जाती है and दोस्तों यहाँ पे आपको कुछे documents मिल जाते है and दोस्तों यह हमारे buds इनको रखते हैं थोड़ा side में and यहाँ पे दोस्तों आपको एक type-c cable मिल जाती है charging के लिए and यहाँ पे दोस्तों आपको कुछ यह extra tips मिल जाते हैं तो चले रखते हैं सबको side में और आते हैं अपने buds की तरफ तो दोस्तों ऐसा कुछ चार्जिंग केस आपको देखने को मिल जाता है यहाँ ओपर की तरफ एंपर लिखा हुआ and backside देखें आप आपको type-c port मिल जाता charging के लिए यहाँ सामने की तरफ दोस्तों आपको दो lights मिल जाती है यहाँ पर नीचे की तरफ आपको BIS की information मिल जाती है और मैं अगर इस charging case को open करूँ तो देखें यहाँ पर हमारे buds इनको रखते हैं थोड़ा side में यहाँ पर देखें आप charging points देख सकते हो और दोस्तों ऐसा कुछ इसकी lid है तो यहाँ पर दोस्तों design और build quality के अगर मैं बात करो तो इस charging case का design और build quality को जाधा अच्छी नहीं है यहाँ पर दोस्तों अगर आप लिट देखोगे तो काफी low quality की lid है अगर आप दोस्तों ध्यान से सुनो के तो देखें इसमें से अवाज भी आ रही है इसके lid में से तो यहाँ पर design और build quality इस charging case की मुझे कुछ खास नहीं लगी charging case काफी low quality का लग रहा है बड़ यह दोस्तो आते हैं अपने birds की तरफ तो ऐसे कुछ इस बड़ आपको देखने को मिल जाते हैं यहाँ ऊपर की तरफ आपको LED लाइट समल जाती है इन birds में यहाँ पर देखे आपको एम ब्रेन का लोगो देखने को मिल जाता है यहाँ पर दोस्तों आपको नेचे की तरफ माईक देखन तो इन बट्स का design भी अच्छा है और यहाँ फिल्ड क्लोडी भी बात कर ऑद करो चार्जिंग केस की बात कुछ खास नहीं है बढ़ यहां पर प्राइसिंग केस आप से बताऊं तो चार्जिंग केस भी ठीक थाग है बढ़ यहां पर बड्स की बिल्ड कॉलिटी आपको ज्यादा अच्छे मिल जाती है और आपने दोस्तों फोन के Bluetooth में सर्च करना है तो देखिए दोस्तों ऐसा शो करेगा Ambrain Dot Play तो जस्त आपने इनको टच करके फोन से पेर कर लेना है तो देखिए दोस्तों इस बर्ट अभी हमारे स्मार्टफोन से पेर हो चुके हैं दिखा रहा है 100% ही चार्ज है तो चलिए दोस्तों चेक कर लेते हैं कैसी इनकी sound quality है तो दोस्तों ऐसा कुछ लुक आपको मिल जाता है जोब आप वेर करते हो इन बर्ट को और दोस्तों देखने में काफ़े good looking लगते हैं कानों में इनकी fitting भी काफ़ी comfortable है यह काफ़े light weight भी है बर थोड़े से size में थोड़े हैं इनको काफ़ी लंबे time तक आप इनको यूज़ कर सकते हैं आपको कानों में pain बगारा बिल्कुल भी नहीं होगा यहां पर दोस्तों में बात करें sound quality को लेकर जो की main चीज होती है birds में तो यहां पर आपको sound quality भी काफ़ी अची मिल जाती है bass काफ़ी heavy मिल जाता है इन में आपको and vocals और triples भी काफ़ी ज़दा crystal clear है तो overall एक बहुत अची quality का sound experience आपको मिल जाता है इन birds में यहां आपको gaming में भी काफ़ी कम latency देखन को मिलती है तो चलिए दोस्तों एक pairing test करके देखते हैं कि कितनी जल्द यह birds हमारे smartphone से pair होते हैं तो यहां पर अगर मैं इन birds को charging case से बाहर निकालता हूं तो देखते हैं 1234567 तो देखिए 7 seconds में इन birds हमारे smartphone से pair हो चुके हैं तो चलिए इन डिस्कनेक्ट करते हैं भी तो जैसे मैं इन चार्जिंग केस में रखता हूं दुवारा से तो देखिए एकदम से डिस्कनेक्ट हो गए हैं साथ के साथ तो चलिए एक पर दुवारा से कनेक्ट करते हैं इनको 12345678 तो देखिए दोस्तों इन birds अभी हमारे smartphone से pair हो चुके हैं तो यहां पर आपको pairing जो मिलती है इन birds में वह काफे fast मिल जाती है तो चलिए दोस्तों controls देख लेते हैं कि क्या controls आपको इन birds में मिल जाते हैं तो दोस्तों इन birds में आपको touch control मिलता है यहां पर अगर हम देखें तो दोस्तों अगर आप double tap करते हो तो यहां पर आप music को play pause कर सकते हो यह देखिए या दोनों से कर सकते हो यह देखिए और दोस्तों same base अगर call आ रहे है तो आप call भी receive कर सकते हो या disconnect भी कर सकते हो अगर आप यहां पर right वाले को थोड़ी दिर के लिए hold करोगे तो देखिए आप music को next कर सकते हो यह देखिए कुछ इस तरह से अगर आप left वाले को थोड़ी दिर के लिए hold करोगे तो यहां पर आप music को previous कर सकते हो यह देखिए कुछ इस तरह से अगर आप triple tap करते हो left वाले को तो यहां पर दोस्तों आप Google Assistant को भी activate कर सकते हो यह देखिए कुछ इस तरह से 123 यह देखिए तो दोस्तों इन birds में आपको gaming mode भी मिल जाता है तो अगर आप यहां पर right वाले को triple tap करते हो 1,2,3 तो यहां पर gaming mode activate हो जाएगा अगर आपने birds कानों में वेर किया है तो आपको आवाज आएगी gaming mode activated और दोस्तों अगर आप दुबारा से triple tap करते हो right वाले को तो यहां पर gaming mode क आपको deactivate भी कर सकते हो तो दोस्तों ऐसा कुछ touch control आपको इन birds में मिल जाते हैं यहां पर touch control काफी अच्छे से काम कर रहा है काफी responsive है यहां पर आपको volume control इन birds में नहीं मिलता है तो दोस्तों अगर आपको gaming birds purchase करना चाहते हो 7800 की pricing के अंदर तो दोस्तों definitely आप इन birds को purchase कर सक है यहां पर आपको sound quality को लेकर जो कि में चाथ होती है birds में तो यहां पर आपको sound quality भी काफी अच्छी मिल जाती है bass काफी heavy मिल जाता है आपको and vocals भी crystal clear है तो overall इस pricing में इनकी sound quality मुझे काफी अच्छी sound quality आपको मिल जाती है यहां पर गर मैं बात करूँ battery backup को लेके तो दोस् इस ने करके देखी दी तो call quality भी इन birds की काफी अच्छी है और यहां पर दोस्तों गेमिंग बर्डज है तो अगर आप गेमिंग करते हो तो गेमिंग के लिए काफी अच्छी है अगर आप इसमें गेमिंग अक्टिवेट कर देते हो तो आपको काफी कम latency देखने को मिलती है तो gaming के लिए भी दोस्तों ये काफी अच्छी रहेंगे तो दोस्तों definitely आप इन birds को purchase कर सकते हो अगर आपको 7800 में कोई birds purchase करने है और दोस्तों इनका link मैंने description में दे दिया है तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था I hope आपको वीडियो पसंद आयोगी और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आयोगी तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो